तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Photostable gold के बारे में, जिसको कि सन फार्मा कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इसकी एमआरपी आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज मिल जाती है। Photostable gold जो कि एक sunscreen है, और sunscreen का क्या काम होता है ये तो आप वैसे जानते ही हो, लेकिन दोस्तों जो sunscreen होती है वो सूरज से आने वाली हार्मफुल रेज होती है उससे स्किन को प्रोटेक्ट करता है, स्किन की टैनिंग नहीं होने देता है, मतलब धूप में जो स्किन काली पड़ जाती है उससे ये बचाता है, और चेहरे पर जो झुर्रियां पड़ने लग जाती है समय से पहले ही, वो भी इन हार्मफुल रेज के कारण ही पड़ती है। तो अगर आप sunscreen लगाते हो तो आप समय से पहले पड़ने वाली झुर्रियों को रोक सकते हो। चेहरे पर जो झाइयां पड़ती है जिसे मेलाज्मा भी कहा जाता है, वो भी ज्यादातर धूप में रहने के कारण ही होती है। तो आप sunscreen को लगा के इन सभी प्रॉब्लम से बच सकते हो। यह sunscreen SPF 55 के साथ आती है। ये मैं आपको आगे बताने वाला हूं कि इसका क्या मतलब होता है। और दोस्तों ये sunscreen एक हाइपो एलर्जेनिक होती है। हाइपो एलर्जेनिक का मतलब ये होता है कि यदि कोई एलर्जिक होने की संभावना होती है तो वो इसमें बहुत ही न के बराबर होती है या मतलब बिल्कुल कम होती है, ऐसा समझ सकते हो आप। और यह एक नॉन कोमेडोजेनिक भी होता है। इसका मतलब है कि इसको लगाने पर यह आपकी स्किन के पोर्स को ब्लॉक नहीं करता है, जिससे कि एक्ने नहीं होते हैं। यह वाटर और स्वेट रेजिस्टेंस होता है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि आप आपके ऊपर बारिश आ गई, पानी बारिश आ रही है और पसीना आ गया हो तो आपका ये जो sunscreen gel है वो उतर जाएगा। और ये जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम यूवीए और यूवीबी दोनों ही किरणों से आपको बचाता है और यह 12 घंटे तक प्रोटेक्शन करता है। मतलब एक बार लगाने के बाद आप 12 घंटे आराम से इसे चला सकते हो। 12 घंटे तक आपको कोई भी हार्मफुल रेस का खतरा नहीं होता है। और दोस्तों ये नॉन ग्रीसी भी होता है, मतलब कि लगाने पर चिपचिपा फील नहीं होता है। अब हम जान लेते हैं SPF का मतलब क्या होता है। SPF का मतलब होता है सन प्रोटेक्टिंग फैक्टर। तो जितना ज्यादा SPF होगा उतना ही ज्यादा वो स्किन की हानिकारक किरणों से बचा पाएगा स्किन को। अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो ऐसे में क्रीम बेस्ड जो sunscreen आती है वो लगाना चाहिए। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो उसके लिए जेल या एक्वा बेस sunscreen आता है उसका यूज करना चाहिए। तो जैसे कि ये जेल है, वैसे तो ये ऑयली स्किन ऑयली फेस के लिए ज्यादा सूटेबल होती है, पर इसे जो है नॉर्मल लोग भी लगा सकते हैं। अगर sunscreen लोशन लगाने के बाद आपको पसीना आता है तो चिपचिपाहट से बचने के लिए sunscreen के साथ आप लैक्टोकैलामाइन लोशन मिक्स करके लगा सकते हो। अब हम जानते हैं इसको लगाना कब होता है। तो दोस्तों जब भी आप बाहर निकलो धूप में तो धूप में बाहर निकलने से कम से कम पंद्रह से बीस मिनट पहले आप इसको लगा लीजिए। तो आपको जैसी ये जो भी प्रॉब्लम है धूप से जो भी प्रॉब्लम होती है, वो आपको बिल्कुल कम हो जाएगी दोस्तों। थैंक यू होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।